हरियाणा और जम्मू कश्मीर के बाद jharkhand में विधानसभा चुनाव होंगे। राज्य में विधानसभा चुनाव की कभी भी घोषणा हो सकती है। वहीं सूत्रों के मुताबिक महाराष्ट्र और jharkhand दोनों के एक साथ विधानसभा चुनाव होंगे। बताया जा रहा है कि jharkhand में दो से तीन चरण में चुनाव कराया जा सकता है। आयोग चुनाव की तिथियों का निर्धारण त्योहारों को ध्यान में रखते हुए कर रही है। वहीं इकतीस अक्टूबर को दीपावली और दो नवंबर को गोवर्धन पूजा और तीन को भाई दूज और सात व आठ नवंबर को छठ पूजा का पर्व है, जबकि पंद्रह नवंबर को jharkhand स्थापना दिवस और गुरु नानक जयंती दोनों है। अब वहीं आयोग उक्त सभी तिथियों के मद्देनजर चुनाव की तिथियाँ निर्धारित कर रहा है। चुनाव की घोषणा के साथ ही राज्य में आचार संहिता लागू हो जाएगी और इसके बाद राज्य सरकार कोई भी नई योजना शुरू नहीं कर सकेगी। वहीं आपको बता दें, छब्बीस नवंबर को महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव का कार्यकाल पूरा हो रहा है, जबकि पांच जनवरी दो हज़ार पच्चीस को पंचम jharkhand विधानसभा का कार्यकाल पूरा होगा। कयास लगाए जा रहे हैं कि दोनों राज्यों के जो चुनाव है वो एक साथ होंगे। वहीं दो हज़ार उन्नीस में jharkhand में पांच चरण में चुनाव कराए गए थे। महागठबंधन के तहत झामुमो को तिरालीस और Congress को इकतीस सीटें और राजद को सात सीटें मिली थी। देखना ये होगा कि इस बार jharkhand विधानसभा चुनाव में किसको कितनी सीटें मिलती हुई नजर आती है। रही तारीखों की बात, तो अब ये जो तारीखें हैं वो सात आठ नवंबर के बाद jharkhand में चुनाव होने की पूरी उम्मीद जताई जा रही है। वहीं jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रवि कुमार ने कहा है कि आगामी विधानसभा चुनाव जो निर्वाचन को देखते हुए जो दिव्यांग मतदाताओं को मतदान के क्रम में आवश्यक न्यूनतम सुविधाएं जैसे मतदान केंद्रों पर रैंप, व्हील चेयर, शौचालय, आवश्यकता अनुसार वॉलंटियर की व्यवस्था करने के लिए पूर्व से ही कार्य योजना तैयार करते हुए इनके अनुपालन की व्यवस्था करनी है। वहीं देखा जाए तो अब jharkhand में जोरों शोरों से तैयारियां शुरू हो गई हैं और चुनाव आयोग भी काफी एक्टिव मोड में नजर आ रहा है। और ये भी माना जा रहा है कि अगर ये चुनाव छब्बीस नवंबर तक होता है तो महाराष्ट्र विधानसभा का भी कार्यकाल पूरा हो जाएगा, जबकि पाँच जनवरी दो हज़ार पच्चीस को पंचम jharkhand विधानसभा का कार्यकाल पूरा होगा। तो कयास ये लगाए जा रही है कि दोनों राज्यों के जो चुनाव हैं महाराष्ट्र और jharkhand के, वो एक साथ होंगे। वहीं दो हज़ार उन्नीस में jharkhand में पांच चरण में चुनाव कराए गए थे और महागठबंधन के तहत झामुमो ने परचम लहराया था। इस बार अगर ऐसा समीकरण बनता है तो जाहिर तौर पर कहीं ना कहीं ये मामला जो है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जाता हुआ नजर आ सकता है। वहीं Congress पार्टी को बड़ा झटका लगने की उम्मीद जताई जा रही है और हेमंत सोरेन जिस तरीके से इस बार एक्टिव नजर आ रहे हैं, माना यह जा रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी को समर्थन दे सकते हैं और Congress पार्टी के लिए बड़ी मुसीबत भी खड़ी कर सकते हैं।